क्या आप विदेश जाना चाहते हैं क्या विदेश जाने में हर बार कोई न कोई रुकावट खड़ी हुजाती है क्या विदेश जाने के लिए आप सभी अर्चनों को खत्म करना चाहते हैं दोस्तों आपको ये मंत्र बहुत जल्द विदेश पहुँचा सकता है दोस्तों आपका स्वागत है वशीकरंट स्पेशलिस्ट यूट्यूब चैनल में इस चैनल में हम आपको दिखाते हैं टोने टोटके वशीकरंट स्पेशलिस्ट चमतकारी समाधान चमतकारी उपाए वरत पूजन विधी जोतिश ग्यान और बहुत सारी धार्मिक बातें तो दोस्तों सबसे पहले सबस्क्राइब कीजिए वशीकरंट स्पेशलिस्ट चैनल को हमारे वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले क्लिक कीजिए बेल आइकन पर जिससे की आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे आईए जानते हैं कैसे करें विदेश जाने में आने वाली अर्चनों को दूर सिर्फ एक मंत्र से दोस्तों ये मंत्र आपको बहुत जल्द विदेश पहुँचा सकता है और आपकी विदेश जाने में आने वाली सारी रुकावटों को खत्म कर सकता है मगर आप इस मंत्र का उपयोग बताई गई विधी के साथ ही करें इस मंत्र को करने के लिए जो जरूरी सामगरी है वो इस प्रकार है एक भोजपत्र, सिंदूर, हल्दी, चंदन पाउडर, लाल कपड़ा, पाच, काली मेर्च, अनार के पेड़ की टहनी, लाल धागा इस विधी को करने का पूरा तरीका ये है सबसे पहले सिंदूर, हल्दी और चंदन पाउडर को मिला ले अब उसको स्याही की तरह और अनार के पेड़ की टहनी को कलम की तरह इस्तमाल करके भोजपत्र के उपर इस मंत्र को लिखें ये मंत्र है ओम, अनंग, वल्लभाय, विदेश, गमनार्थ, कार्य, सिद्यर्थ, नमह दोस्तों याद रखें इस मंत्र को आपको भोजपत्र के उपर लिखना है अब भोजपत्र को गोल-गोल करके लपेट ले उसके उपर लाल धागा बान दे और लाल कपड़े पर रख दे उसके साथ पांच काली मिर्च के दाने उसके साथ रख दे अब इसी मंत्र को 111 बार जाप करें और फिर पांच में से दो काली मिर्च के दाने अपने हाथ में उठा ले इनके उपर फूक मारें और इन दानों को समहाल कर अपने पर्स में या फिर जेब में रख लें फिर बाकी सामगरी को लाल कपड़े में लपेट कर उसे बहते हुए पानी में बहा दे इस विधी को करते समय दोस्तों ध्यान देने योगी बातें इस प्रकार हैं दो काली मिर्च के दाने हमेशा अपने पास समहाल कर रखने हैं जब आपका काम हो जाए तो यही मंत्र तीन बार जाप करके ये दोनों दाने भी पानी में बहा दें इस विधी को सोमवार के दिन करें और इस विधी को सूर्यास्त के समय करें तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताया विदेश चाने में आने वाली अर्चनों को दूर करने के लिए किस मंत्र का उपयोग करना है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शे प्रेशलिस्ट के साथ